मैं मानता हूँ कि एक जिम्मेदार एक पार्टी ये नाते हैं कानूं का सहीयोग देना चाहिए था इस सारा जो मामला है कि कहीं न कहीं कॉर्ट ने रजिस्टर की हुई एफायर के बेसीज पर चला है मगर हरोज वो प्रदेशन करते हैं जहां तक आज का सवाल जो आपने स्पेसिफिक मुझे पूछा है मेरा स्पष्ट मानना है कि कॉंग्रेस ने इसमें हीडन तरीके से अपनी एपिस्मेंट की पॉलिसी को आगे बढ़ाया है आज इडी ने किसी भी प्रकार का ना किसी को तलब किया है ना पुछताज की है ना कोई रेड हुई है कुछ नहीं हुआ है और अचानक ही कॉंग्रेस ने आज ये कारेकरम दिया विरोध का मैं तो समझी नहीं सकता विरोध का कारेकरम क्यूं आज दिया गया है पर हरोत जब विरोत के कारेकरम होते थे, तो अपने अपने ढ्रेस में होते थे, आज सभी के सभी लोग काले कपड़े पहन कर करें, मैं मानता हूं कि आज ही के दिन इस देश के प्रधानमंत्री स्री नरेंडर मोदी जी ने राम जन्व मुवी का सिलान्यास किया था शाड़े 500 साल पुरान ये समस्या का बहुत सांति पून तरीके से समाधन निकला था और कहीं पर भी देश में ना दंगा हुआ था ना हिंसा हुई थी और सांति पून तरीके से करोडो करोडो लोगों की स्रध्धा को परवान किया था कॉंग्रेस ने आज का दिन इसी लिए विरोध के लिए और विशेश कर काले कपड़ों में विरोध के लिए सिले किया है कि वो एक सटल मैसेद देना चाहते हैं कि हम राम जन्व भुमी के सिलान्यास का विरोध करते हैं और अपनी तुरुष्टी करन की निती को व कॉंग्रेस के लिए अच्छी है तु श्ती करन की निती के चलते ही अज कॉंग्रेस जी स्तीति में है वो स्तीति में दिखाई पड़ रही है और जहां तक ED का सवाल है सभी ने डेश के कानून की व्यो buyersता का संभानन करना चाहिए और सरयोग करना चाहिए झाल झाल